हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel T S tailor point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम शर्ट का बाडी से नाप लेकर बताएंगे और दोस्तों साथ ही साथ इसमें कटिंग डिटेल भी बताते जाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों कस्टमर को बोले कि जो इन किया हुआ कपड़ा है उसको निकाल ले, निकाल लीजिए। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम लंबाई का माप लेंगे। ये इंची टेप को यहाँ से रखना है दोस्तों, जहाँ पर हमारा कॉलर जुड़ा हुआ है। ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर रखना है और इस तरह से नीचे ले जाना है। ये देखिए दोस्तों, ये जो हमारा कस्टमर का जो शर्ट है वो बहुत ज़्यादा लंबा है, तो हम यहाँ पर इसको कम करेंगे। कस्टमर से सबसे पहले पूछ लेंगे दोस्तों कस्टमर कितना लंबाई चाहता है, उसके हिसाब से रखेंगे। तो यहाँ पर हम दोस्तों रखेंगे 25 इंच और जब इसकी कटिंग करेंगे दोस्तों शर्ट की तो 25 इंच में हम 1 इंच यहाँ पर प्लस करेंगे। यानी कहने का मतलब यह है दोस्तों जितना हमारा शर्ट का लंबाई होगा उसमें 1 इंच यहाँ पर प्लस करना है, क्योंकि दोस्तों इस तरफ यहाँ पर हाफ इंच दबाव रहता है और नीचे की तरफ भी हाफ इंच दबाव रहता है, तो 1 इंच यहाँ पर प्लस करेंगे और लंबाई का निशान लगाएंगे। इसके बाद दोस्तों हम शोल्डर का नाप लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये देखिए यहाँ पर ये कस्टमर का जो हमारा शर्ट है वो शोल्डर है नीचे गिरा हुआ है, तो हमको इस तरह से नाप नहीं लेना है, हाँ हमको फिक्स नाप लेना है शोल्डर का। तो यहाँ पर देखिए ये आस्तीन का हमारा जो गोलाई है दोस्तों, यहीं से हमको शोल्डर का नाप लेना है, ना ज़्यादा ऊपर की तरफ करना है ना ज़्यादा नीचे की तरफ। तो जहाँ पर हमारा गोलाई है वहीं पर हमको शोल्डर का नाप लेना है। तो इस तरह से देखिए दोस्तों, इस तरह से टेप को रखेंगे गले के नीचे और यहाँ पर जहाँ पर हमारा आस्तीन की गोलाई है तो इस तरह से देखिए दोस्तों यहाँ पर भी हमारा आस्तीन का जो यहाँ पर गोलाई है वहीं पर रखना है। तो ये हमारा आ रहा है शोल्डर 17 इंच। तो जब हम इसकी कटिंग करेंगे दोस्तों शोल्डर की, तो यहाँ पर शोल्डर का हाफ करना है और यहाँ पर फ्रंट पार्ट में दोस्तों जितना हमारा शोल्डर है उसका हाफ कर, करना है और यहाँ पर निशान लगा देना है। और उसमें दोस्तों दो सूत यहाँ पर शेप देने के लिए एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बैक पार्ट में दोस्तों जब हम शोल्डर की कटिंग करेंगे तो उसमें हम जितना हमारा शोल्डर है उसका हाफ करेंगे और उसमें हाफ इंच प्लस करेंगे और उसके बाद निशान लगाएंगे दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर आस्तीन का नाप लेंगे। तो जहाँ पर हमारा शोल्डर का नाप लिए है वहीं पर हमको इस तरह से रखना है टेप को। ये देखिए दोस्तों, और ये नीचे की तरफ जहाँ पर हमारा उंगली जुड़ा हुआ है उसके लगभग हाफ से पौन इंच ऊपर यहाँ पर हमको नाप लेना है। तो ये हमारा यहाँ पर हम रखेंगे दोस्तों 22 इंच। तो जब हम इसकी कटिंग करेंगे आस्तीन की तो 22 में हम 1 इंच यहाँ पर माइनस करके कटिंग करेंगे, यानी जितना हमारा आस्तीन का नाप रहेगा उसका हम 1 इंच माइनस करके कटिंग करेंगे आस्तीन की। इसके बाद दोस्तों हम सीने का माप लेंगे। कस्टमर को बोले कि हाथ को, दोनों हाथ को ऊंचा ले।
और ये देखिए दोस्तों यहाँ पर हम ये देखिए दोस्तों ये जो हमारा दो से तीन उंगली अंदर की तरफ रहना चाहिए। और यहाँ पर ना दोस्तों ज़्यादा टाइट नाप ले, ना ही ज़्यादा ढीला नाप ले, फिटिंग नाप ले दोस्तों। तो ये हमारा चौंतीस इंच आ रहा है, हमारा सीना चौंतीस इंच आ रहा है दोस्तों। तो जब हम इसकी कटिंग करेंगे दोस्तों तो जितना हमारा सीना है उसका चौथा हिस्सा करेंगे और उसमें जैसे फिटिंग का शर्ट बना रहे हैं तो डेढ़ से पौने दो इंच यहाँ पर लूजिंग देंगे। और नॉर्मल फिटिंग बनाएंगे दोस्तों तो दो इंच यहाँ पर लूजिंग देना है हमारा सीने का चौथा हिस्सा करने के बाद। और लूज शर्ट की कटिंग करेंगे दोस्तों तो हमारा जितना सीना है उसका चौथा हिस्सा करेंगे दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर ढाई इंच लूजिंग देना है। तो दोस्तों फिटिंग शर्ट में डेढ़ से पौने दो इंच लूजिंग देंगे सीने का चौथा हिस्सा करने के बाद। और नॉर्मल फिटिंग शर्ट में दो इंच लूजिंग देंगे और लूज शर्ट में हम दोस्तों ढाई इंच लूजिंग देंगे सीने का चौथा हिस्सा करने के बाद। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर पेट का नाप लेंगे दोस्तों। तो इस तरह से हम यहाँ पर पेट का नाप लेंगे और यहाँ पर भी दोस्तों हम पेट हमारे जितना आ रहा है उसका चौथा हिस्सा करेंगे और जितना हम सीने में लूज दिए हैं दोस्तों उतना ही लूज हमको यहाँ पर भी देना है। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर कॉलर का नाप लेंगे। तो इस तरह से दोस्तों देखिए कॉलर इंची टेप को इस तरह से रखेंगे और लगभग दो उंगली अंदर की तरफ रखेंगे दोस्तों और यहाँ पर नाप लेंगे। यहाँ भी ज़्यादा टाइट नहीं करना है दोस्तों गले को। तो ये हमारा आ रहा है दोस्तों, हमारा गला आ रहा है चौदह इंच। तो यहाँ पर हम कटिंग करेंगे जब दोस्तों तो कॉलर की कटिंग करेंगे तो ढाई इंच, ग्यारह से नीचे दोस्तों दो इंच की कटिंग करें कॉलर की, और बारह और तेरह के लिए सवा दो इंच और चौदह और पंद्रह के लिए ढाई इंच पे कटिंग करेंगे। और उसके बाद जैसे सोलह से आगे होता है दोस्तों तो उसके लिए पौने तीन इंच की कटिंग करते हैं गले के लिए, कॉलर के लिए। तो इस तरह से दोस्तों हमारा जो शर्ट का बाडी से नाप है वो कंप्लीट होता है दोस्तों। यहाँ पर मैंने दोस्तों कटिंग डिटेल भी साथ ही साथ बता दिया है दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए।